नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम। आज हम एक और टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। Vastu Shastra में सोलह दिशाएं किस तरीके से काम करती हैं, उनके रंग कैसे हैं, उसमें टॉयलेट होनी चाहिए, किचन होनी चाहिए, कमरा होना चाहिए, पूजा रूम होनी चाहिए, इन सभी बारे में हमने बखूबी अच्छे से समझा, उसको क्लियर किया। अब वक्त है और एक्टिविटीज को करने का। जैसा कि कुछ लोगों ने कमेंट में भी इस बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस आए। सबसे पहली बात, आज जो वीडियो हम बात करने वाले हैं वो है स्टेयरकेस की। स्टेयरकेस किस तरीके से Vastu Shastra में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और क्या क्या तथ्य ये कहते हैं कि स्टेयरकेस कहां होनी चाहिए, अगर होनी चाहिए तो वो Clockwise होनी चाहिए या एंटी Clockwise होनी चाहिए, और Clockwise और एंटी Clockwise एक्चुअल में क्या होता है। जो लोग बिल्कुल फ्रेश हैं Vastu की लाइन में, Vastu की दुनिया में, उनके लिए भी ये बात जाननी बहुत ज्यादा जरूरी है। पर सबसे पहली बात तो मैं मिथ को क्लियर करने की कोशिश करूंगा कि स्टेयरकेस जो होती हैं उसमें बहुत सारे मिथ्स जुड़े हुए हैं। जैसे कि एक सेट ऑफ ग्रुप है जो कि ancient vastu को मानता है, वो सिर्फ ये मानते हैं कि स्टेयरकेस Clockwise होनी चाहिए और सिर्फ और सिर्फ आपके घर के साउथ वेस्ट डायरेक्शन या उनके हिसाब से नैऋत्य कोण में होनी चाहिए। उसका लॉजिक क्या देते हैं कि स्टेयरकेस भारी होती है और साउथ वेस्ट जो दिशा है वो पृथ्वी तत्व की है, या उस दिशा में भार बहुत ज्यादा अच्छा होता है, तो आपको वहां रखनी चाहिए अपनी Stairs को। अगर वो वहां पर नहीं है तो इसका इलाज क्या है और क्या वाकई में Vastu ऐसा कहता है। तो पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि ancient vastu मतलब विश्वकर्मा प्रकाश, स्मरांगन सूत्रधार, मैं मतम, इस तरीके के जितने भी ग्रंथ हैं वहां स्टेयरकेस की डायरेक्टली कोई बात नहीं होती। हाँ, भार की, स्लोप्स की, उतार चढ़ाव की, ब्रह्मस्थान की, दिशाओं की बखूबी बात होती है, लेकिन Stairs की डायरेक्टली कोई बात नहीं होती। वो दिशा हैवी जरूर है, लेकिन उसका हैवी का मतलब ये है, मैंने साउथ वेस्ट दिशा में भी बताया था कि वो दिशा हैवी होने का मतलब है कि वहां पर घर के ऐसे सदस्य जो घर के पृथ्वी तत्वों को बैलेंस करने वाले हैं, जो घर में पैसे के कारक हैं, जो घर में कमाई के कारक लोग हैं, जो लोग अच्छा काम करते हैं, जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं, वो भी उस घर में, उस कमरे में रहते हैं। बात आती है Stairs की, तो क्या Stairs वहीं होनी चाहिए? वहां पर भी हो सकती हैं, या इनफैक्ट मैं ये कहूंगा Stairs कहीं पर भी हो सकती हैं पूरे घर के अंदर। अब दूसरे सेट ऑफ लोग हैं वो ये बात बोलते हैं कि Stairs जो है वो सिर्फ एंटी Clockwise अच्छी होती हैं, जो सो कॉल्ड मॉडर्न Vastu है। अब जो ये मॉडर्न Vastu है वो बोलती है कि एंटी Clockwise Stairs जो है वो अच्छी होती है क्योंकि वो एनर्जी के फ्लो को ऊपर लेके जाती है। अब मैं आपको एक प्रैक्टिकल सा इंप्लीमेंटेशन देता हूं। स्टेयरकेस लॉजिकली कभी भी देखी जाए तो हमेशा क्लाइंब करने के लिए ही बनी है।
या बेसमेंट में जाते वक्त नीचे जाने के लिए। लॉजिकली आप क्यों बनाते हो? हाँ, अगर आप नीचे से ऊपर जा रहे हो तो ऊपर से नीचे आओगे, लेकिन लॉजिकली जब भी आप स्टेयरकेस की बात करते हो, आपने बनाई क्यों? क्योंकि आप नीचे से ऊपर जाना चाहते हो, एक नए तल पर प्रवेश करना चाहते हो। तो स्टेयरकेस चाहे Clockwise है चाहे एंटी Clockwise है, वो ज्यादातर रूप में एक क्लाइंबिंग का काम ही करती हैं। अब दूसरी बात, क्या वो हैवी है या वो लाइट है? तो सिविल स्ट्रक्चर के हिसाब से ये तय किया जाता है कि आपके घर के अंदर कहां सबसे ज्यादा पिलर्स हैं, कहां ऊपर छत में कमरे बने हुए हैं और कहां ओवरहेड वाटर टैंक है। That to quantity के साथ कि कहां कितना है, उस हिसाब से डिसाइड किया जा सकता है कि वाकई में स्टेयरकेस हैवी है या नहीं। तो फ्लैट्स के केस में या नॉर्मल घरों के केस में स्टेयरकेस का हैवी वाला जो रोल है वो क्लोज हो जाता है। रही बात एंटी Clockwise Stairs की, तो एंटी Clockwise Stairs को कुछ लोग ये भी कह देते हैं कि वो एनर्जी का अपवर्ड फ्लो है, साथ में वो फायर भी है। Clockwise को ये कह देते हैं कि वो डाउनवर्ड फ्लो है और साथ में वो वाटर भी है। मैं आपको यूं कहूंगा कि स्टेयरकेस को ज्यादातर कॉन्सेप्ट्स में Clockwise रखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ancient vastu के ऐसे बहुत सारे तथ्य हैं जो एंटी Clockwise को गलत ठहराते हैं। और स्टेयरकेस किसी भी दिशा में हो, उत्तर में आई हुई, ईशान में आई हुई स्टेयरकेस भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती। पर मैं आपको सबसे बेस्ट डायरेक्शंस बता सकता हूं स्टेयरकेस की। सबसे बेस्ट डायरेक्शन है स्टेयरकेस की साउथ। दूसरे नंबर पे स्टेयरकेस की बेस्ट डायरेक्शन आती है साउथ वेस्ट। तीसरे नंबर पे डायरेक्शन आती है वेस्ट ऑफ साउथ वेस्ट। चौथे नंबर पर आती है वेस्ट और पांचवें नंबर पर आती है नॉर्थ वेस्ट। ये सारी डायरेक्शंस बहुत ज्यादा अच्छी हैं स्टेयरकेस को बनाने के लिए। यहां पर आप Clockwise Stairs बनाइए, आपको कभी कोई प्रॉब्लम स्टेयरकेस के कारण नहीं आने वाली। और एक बहुत ही सिंपल सा उपाय जो लोग सेशन देख चुके हैं फ्री वाले उनके लिए, कि अगर स्टेयरकेस Clockwise है तो मान लीजिए कि वो दिशा आपके घर से कम हो रही है, एंटी Clockwise है तो वो दिशा आपके घर में बढ़ रही है। बार चार्ट के हिसाब से पेरेंट या चाइल्ड कलर को इस्तेमाल करके उसको आप बैलेंस भी कर सकते हो। और जहां भी स्टेयरकेस कॉमन होती है वो एरिया आपके घर का कट माना जाता है। मान लीजिए कि आपकी जो स्टेयरकेस है वो कोई और भी इस्तेमाल करता है, फर्स्ट फ्लोर वाले इस्तेमाल करते हैं, ग्राउंड वाले इस्तेमाल करते हैं, जो भी, तो वो एक कट एरिया माना जाएगा। तो उस केस में तो स्टेयरकेस का रोल बचा ही नहीं, वो सिर्फ एज ए एंट्रेंस काउंट हुई। इस तरीके से प्रॉपर एनालिसिस करने की कोशिश कीजिए कि स्टेयरकेस वाकई में कितनी अच्छी और कितनी बुरी रिजल्ट दे सकते हैं। अब एक सेट ऑफ लोग ये भी हैं जो ये बात को मानते हैं कि स्टेयरकेस जो है वो हमेशा odd होनी चाहिए, मतलब नौ होनी चाहिए, ग्यारह होनी चाहिए, इक्कीस होनी चाहिए।
मेरा अपना जो लॉजिक है या मेरी जो अपना ज्ञान है या जितनी भी मैंने पढ़ाई करी है, अब उसके हिसाब से या मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ऐसा बिल्कुल एक्यूरेट नहीं दिखा गया। ना तो मैंने कहीं पर इवन आने वाली स्टेयरकेस में कोई प्रॉब्लम देखी है, ना ही odd आने वाले में कोई बहुत ज्यादा अच्छे प्रभाव देखे हैं। हाँ, कुछ लोग मानते हैं इसलिए आप odd रख सकते हैं, लेकिन किसी की इवन भी अगर है तो कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और जिन लोगों को ये बिल्कुल भी समझ में ना आया हो इतना लॉजिकल एक्सप्लेनेशन या स्टेयरकेस, तो अब स्टेयरकेस में किसी भी तरीके की स्टेयरकेस का एक रामबाण तरीका है, चाहे वो Clockwise हो चाहे वो एंटी Clockwise हो, वहां पर एक वार्म व्हाइट कलर का बल्ब लगा दें। वार्म व्हाइट मतलब जो नॉर्मल येलोइश कलर का बल्ब हम यूज करते हैं, जो एंशिएंट बल्ब हम यूज किया करते थे फिलर्स लाइट के, व्हाइट नहीं होना चाहिए, वो लगा देंगे तो स्टेयरकेस के सारे दोष खत्म हो जाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार और खूब सारा प्यार।